नमस्कार दोस्तों। दोस्तों पुलिस वाली थोड़ी सी बतानी थी मेरे को आपको। देखो, एक तो वो कह रहे थे, सर, आपने वो वीडियो क्यों हटा दिया? देखो, उसकी बात ये थी, वो वीडियो सिर्फ़ पुलिस वाले बच्चों के लिए था। दूसरा कारण ये था कि वो वीडियो जैसे ही मैंने चढ़ाया, मैंने कम से कम 20 चैनलों पर देखा कि वही वीडियो चढ़ा रखा था सबने। तो भाई वो राजस्थान हिस्ट्री से संबंधित था। अब राजस्थान हिस्ट्री पढ़ाते हैं, अब वो पूरा और चैनलों पे चला गया। अब वही घोड़ा घास से यारी करे तो खाए क्या? इस वजह से कि भी बच्चों के भी फ़ायदा हो जाए, दो दिन सिर्फ़ पुलिस वालों के थे आगे हाँ आप कह रहे हो एलडीसी वगैरह हाँ उससे पहले पूरा सेपरेट कुछ बना के और एक सॉफ्टवेयर तैयार करवा रहे उसके अंदर डाल दें, फिर उससे कॉपी वगैरह नहीं कर सकते। आप ये भी कह सकते हो कि सर उस पर कॉपीराइट लगा दो जो चैनल चढ़ा रहे नहीं, ऐसा नहीं कर सकते। वो भी बेचारे मेहनत करते हैं, पंद्रह बीस हज़ार सब्सक्राइबर करते हैं, थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता उनके लिए, वो भी मेहनत करते हैं इधर उधर से जुड़ा के मेहनत करनी पड़ती है। यूट्यूब पे बीस हज़ार सब्सक्राइबर जोड़ने में बहुत टाइम लगता है। उनके साथ ऐसा भी नहीं, वो भी प्रचार ही कर रहे हैं, उन, उनसे मुझे कोई वेदांती नहीं, लेकिन थोड़ा सा इस वजह से कर दिया था। आप इस पे जैसे आगे कोई एग्जाम उससे पहले दोबारा डाल देंगे, ऐसी कोई बात नहीं है, उस पर नाराज होने वाली कोई बात नहीं है। अब बात ये आप कह रहे हो सारे मैसेज ये आ रहे सर पुलिस का क्या होगा, क्या दोबारा होगा, क्या ये होगा, कुछ नहीं होगा। अपनी एनर्जी वेस्ट मत करो। ये पुलिस का पेपर हो गया, तेरह हजार जो लगने थे उनका सिलेक्शन हो जाएगा, वो नौकरी लगेंगे। आप सिर्फ इसलिए विरोध कर रहे हो क्योंकि आप हो सकता है पास नहीं हुए होंगे। आप कह रहे हो सर उस सेंटर में आउट हुआ, अगर हो भी गया है, पहली पारी का कह रहे थे दूसरे में बंटा, अगर बंट भी गए तो उस सेंटर में दोबारा करवा सकते हैं, वो भी कोई जरूरी नहीं है। कोई ना कोई आपको न्यूज आ जाएगी कि ये कहा कि कहीं ऐसा कुछ नहीं हुआ है, ये पेपर दोबारा नहीं होगा, एक डेढ़ महीने बाद रिजल्ट आएगा, उसके बाद फिजिकल होगा और जिनको लगना है वो लगेंगे। आप अपनी एनर्जी वेस्ट मत करो इन कामों में, इधर उधर करके कुछ नहीं होने वाला है। जो लगने हैं वो लग गए। अब अगर आप इस पर कभी कह रहे हो कोर्ट में जाएँगे, अगर आप ऐसा काम कर रहे हो तो भर्ती में अटका यानी अटकाने वाले काम आप खुद ही कर रहे हो भाई, इसमें आप अपनी कमी क्यों नहीं करते? आप कहोगे सर बी पार्ट में तो कहीं से कुछ नहीं आया, कोचिंगों से नहीं आया, हाँ नहीं आया, किसी कोचिंग से नहीं आया, नेट पर नहीं मिलते उसके उत्तर। तो पेपर जो लिया जाता है दोस्तों, मेरे प्यारे दोस्तों, वो पेपर आपको फेल करने के लिए लिया जाता है, पास करने के लिए नहीं लिया जाता। क्योंकि आपको किसी तरीके से तो वो रोकेगा बेचारा। राजस्थान का कुछ पूछ ले सबको आ रहा है, इतने डीपली डीपली रट रखे तो कैसे तो फेल करेगा वो। तो भी फेल करने वाले तो यही पर्सन थे। फिर मैंने पहले नहीं बताया कि बी पार्ट में भैया तुक्का मारना पड़ेगा, तुक्के से सिलेक्शन होता है, ये बात उस समय नहीं बोल सकते थे। जबकि हकीकत यह है तीस में से ऐसा एक भी बच्चा नहीं है जो ये खड़े होके कह दे कि सर बारह परसेंट मुझे कंफर्म आते थे।
बारह अगर सही किसी के हुए तो हुए तो तुक्के से ही है। तुक्का मारना पड़े, एक या दो प्रश्नों को छोड़े किसी टीचर को भी कह देना तो वो भी नहीं कर सकता, बारह के बारह कंफर्म तुक्के तो मारने ही पड़ते हैं। अब जिसका अवसर मेरिट क्या रहेगी, मेरिट का कुछ नहीं कह सकते। अब जो बी पार्ट में पास हो गए वो फ़िज़िकल की तैयारी करो, ज़बरदस्त तैयारी करो, उसका सिलेक्शन है। जो बी पार्ट में पास है उसका सिलेक्शन है। निन्यानवे पॉइंट निन्यानवे परसेंट। तैयारी शुरू कर दो, क्योंकि फ़िज़िकल की अब की बार नंबर है। नंबर होने की वजह से आप अच्छी तैयारी करो, क्योंकि जो आपसे आगे है, हो सकता है वो अगर फ़िज़िकल में पीछे चला गया, आप आगे जा सकते हो। इसलिए बिना कोई किसी प्रकार की दिमाग में कुछ रखे जो फेल हो गए हैं, भाई उनके लिए आगे जीडी का ऑप्शन आ गए, तुरंत आ गए। जीडी का कोई बड़ा सिलेबस नहीं है, आप मैथ रीजनिंग पढ़ चुके हो, वही है। जीके का कोई महत्व नहीं है जीडी में। एक हिंदी है जिसके मात्र पाँच टॉपिक आते हैं हिंदी में। एकदम आसान आसान, कोई समस्या नहीं है। आप अपनी एनर्जी अब ऐसे फेसबुक वगैरह इन पर ऐसे करके मत वेस्ट करो। जीडी की तैयारी शुरू कर दो, जल्दी ही वैकेंसी आने वाली है जीडी की। और जिनका बी पार्ट पास है वो जीडी की तैयारी जारी रखें और बी पार्ट में दौड़ में अच्छी मेहनत करें। अब की बात दौड़ के नंबर है, आपके बहुत अच्छे चांस है। बी पार्ट में पास होना मतलब वो ए और सी में तो है ही, कहने की ज़रूरत ही नहीं है उसको। तो तैयारी शुरू कर दें, एनर्जी वेस्ट न करें, कुछ नहीं होने वाला, पेपर हो गया, रिज़ल्ट आ जाएगा, आपको पता चल जाएगा। ऐसी अफवाहों से कोई फ़ायदा नहीं है। कुछ यूट्यूबर डाल रहे हैं दोबारा हो सकता है यार, कुछ नहीं होने वाला, बेवजह भ्रमित मत करो किसी बच्चे को, पेपर हो गया और रिज़ल्ट भी आ जाएगा और सिलेक्शन भी हो जाएगा। आगे की तैयारी जारी कर दें और पाँच लाख सब्सक्राइबर होने वाले हैं, जल्दी ही जीडी कुछ बच्चों के करेंगे घोषणा, पाँच लाख पे कुछ ना कुछ तो आपके लिए करेंगे। ठीक है दोस्तों, किसी को बुरा लगा हो, मुझे पता है कि भी आदमी के पास नहीं होता, ऐसा बुरा लगता है, लेकिन क्यों अब हो गया, कौन सी आपकी लास्ट वैकेंसी जो आप दुखी हो रहे हो? तुरंत आपके लिए तो आ गया ऑप्शन जीडी, आप इसकी तैयारी करो, एक बार और एनर्जी लगाओ इसके अंदर, आराम से सिलेक्शन हो जाएगा, जीडी में बहुत अच्छा फायदा होगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।